हेलो जी, सत श्री अकाल जी, कैसे हो आप सब? मैं आपकी दोस्त जैज़ी एक बार फिर से लेकर हाजिर हूँ आप सबके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सी डेजर्ट की रेसिपी। जी हाँ, देखकर तो आप पहचान ही गए होंगे, ये है हमारी ट्रेडिशनल kheer या Rice pudding भी कह सकते हैं। बट आज मैं जिस ट्रिक के साथ बनाने वाली हूँ ना, आप सब सोचेंगे ये पहले क्यों नहीं बताया। तो चलिए आज जैजिस किचन में बनाते हैं सावन महीने की स्पेशल kheer, वो भी बिल्कुल नए अंदाज में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमने यहाँ पर ले लिए हैं राइस, जिससे कि हमें kheer बनानी है। तो हमने यहाँ पर बासमती का टुकड़ा लिया है, यानी टुकड़े वाले राइस, जो से दो से तीन टुकड़े होते हैं बासमती राइस के, वो वाले लिए हैं। इसका जो टेक्सचर है ना, वो kheer में बहुत ही अच्छा आता है और ये बहुत ही अच्छे से kheer में मिक्स हो जाता है। तो हमने तो यही लिया है, अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी राइस ले सकते हैं जो जल्दी गल जाते हों। तो हमने यहाँ पर ये आधे कटोरी लिया है और इसको हमने चार से पाँच बार अच्छे से वॉश कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी और पानी डालकर हम इसे सोक करेंगे कम से कम 20 से 30 मिनट के लिए। 20 मिनट मिनिमम है, मैक्सिमम आप 30 मिनट के लिए तो सोक, अगर आपके पास टाइम है तो आप ज़रूर करें। तो हम इसे साइड में रखते हैं। तो अब हमने यहाँ पर ले ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई मैंने इसलिए ली है क्योंकि इसमें kheer को चलाना बहुत ही आसान होता है। आप कोई भी भारे तले का बर्तन ले सकते हैं, कोई भी भारा पतीला, कढ़ाई, कुछ भी ले सकते हैं जिसका तला भारी हो, वरना kheer जलने के चांसेस हो सकते हैं। तो हमने यहाँ पर कढ़ाई ले ली है और अब हम इसमें डालेंगे दूध। मैंने यहाँ पर दो लीटर दूध लिया है और ये जो दूध है मैंने बॉईल करके रखा था, तो मैं इसे मलाई समेत, यानी जो दूध में ये मलाई जम जाती है, मलाई समेत यहाँ पर डाल रही हूँ। मैंने यहाँ दो लीटर दूध लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितनी आपको ज़रूरत है। और अगर आप बॉईल कर किया हुआ मिल्क डाल रहे हैं तो आप मलाई समेत इसमें डालेंगे। और अगर आप कच्चा या फिर पैकेट वाला दूध यूज़ कर रहे हैं तो आप कच्चे दूध से भी ये kheer बना सकते हैं, इसमें कोई भी टेस्ट में चेंज नहीं आएगा। तो चलिए हम इस दूध को एक बॉयल आने तक पकाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि दूध में बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। हमें इसे एक बॉयल आने तक ही पकाना था। तो देखिए दूध हमारा बहुत अच्छे से बॉयल होने लगा है। तो अब हम इसमें डालेंगे जो हमने सोक किए हुए राइस रखे हैं, वो हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए, ये हमने सोक किए हुए राइस रखे थे। अब हम इसे स्ट्रेन कर लेते हैं और स्ट्रेन करके हम इसे दूध में डाल देंगे। तो ये देखिए, हमने राइस को स्ट्रेन कर लिया है और अब हम इसे दूध में मिक्स कर रहे हैं। जो कटोरे में राइस चिपके हुए हैं उसे भी हम दूध में डाल देंगे और इसे हम अच्छे से चला लेंगे। चावल डालने के बाद तुरंत बहुत अच्छे से चला लेना चाहिए, क्योंकि चावल जब एकदम से हम डालते हैं और गर्म दूध होता है तो उसकी गांठें पड़ने का भी डर होता है और साथ ही साथ अगर आप थोड़ी देर उसे ऐसे ही छोड़ देंगे तो चावल नीचे तले में चिपक भी सकते हैं। इसलिए उसे बहुत अच्छे से चला के दूध में अच्छे से मिक्स कर देना ज़रूरी होता है। तो चलिए हमने राइस को अच्छे से मिक्स कर दिया है इसमें। अब हम फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देंगे, बिल्कुल लो पर, जितनी लो आपकी गैस हो सकती है, क्योंकि चावल को हमें पकाना है दूध में, तो उसके लिए हम लो फ्लेम पर इस kheer को लिड लगाकर पकने के लिए रखेंगे तकरीबन 15 मिनट के लिए। बट बीच-बीच में इसको चलाते रहिएगा, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम अपनी तरफ से तो फ्लेम लो कर देते हैं, बट दूध उबल कर कई बार गिर भी जाता है। तो ध्यान से केयरफुली इस प्रोसेस को कीजिएगा। तो चलिए देखिए 15 मिनट हो चुके हैं, हम देख लेते हैं कि kheer की क्या पोजीशन है और राइस कितने गले हैं। तो kheer देखिए हमारी बहुत अच्छे से कढ़ रही है, हमें इसे काढ़ना ही है। तो देखिए बहुत अच्छे से चावल जो हैं वो गल गए हैं, पक गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कि चावल के दाने देखिए कितने सॉफ्ट हो गए हैं, गल गए, बट अभी भी ये बिल्कुल मिक्स नहीं हुए हैं और इतनी जल्दी खैर होंगे भी नहीं। kheer है तो वो कड़ कड़ के ही बनेगी। बट अभी हमें इस kheer को तकरीबन 30 से 35 मिनट के लिए और पकाना है। बट अब हम इस पर लिड नहीं लगाएंगे, लो टू हाई फ्लेम पर, मतलब लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे। खुली रख के, ढकना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जैसे ही आप गैस थोड़ी सी तेज़ करेंगे, फ्लेम को थोड़ा सा हाई करेंगे, दूध उबल के गिरने लगेगा, इसलिए बहुत केयरफुल रहिएगा इस चीज़ के लिए। तो देखिए हम इसे ऐसे ही पकाएंगे। देखिए अभी हम जब चला रहे हैं और कड़छी से हमने दूध को गिराया तो दूध गिर गया, चावल कड़छी में ही रह गए, यानी अभी दोनों चीज़ें सेपरेट हैं। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक दोनों चीज़ें एक ना हो जाए। राइस जो है वो अपना स्टार्च बिल्कुल छोड़ के दूध में बिल्कुल घुल से ना जाए, तब तक हम इसे पकाएंगे। तो देखिए इसको पकते हुए लगभग 15 मिनट हो चुके हैं और अब हम देख लेते हैं कि कितनी गाढ़ी हो गई है, राइस ने कितना स्टार्च छोड़ दिया है। आप देखिए अब जो चावल हैं वो काफ़ी हद तक मिक्स हो गए हैं, बट अभी भी थोड़ी देर और ये पकने के लिए रखी जाएगी। तो चलिए जब तक हमारी kheer पक रही है तब तक हम कर लेते हैं अगला प्रोसेस, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा कि आज हम एक नए तरीके से kheer बनाएंगे। जो ट्रिक मैं आज आपको बताने वाली हूँ उससे ये kheer का टेक्सचर, कलर, टेस्ट सब कुछ चेंज होने वाला है और आप मानेंगे नहीं कि ये kheer कितनी लाजवाब बनेगी, बट इसे ट्राई करेंगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। तो चलिए करते हैं हमारा नेक्स्ट प्रोसेस।
तो चलिए अब बारी है उस सीक्रेट टिप्स की जो मैं आज आपको बताने वाली हूँ, जो कि मैं स्टार्टिंग से आपको कह रही हूँ कि आज मैं आपको एक सीक्रेट टिप देने वाली हूँ, जिससे कि हमारी kheer के टेस्ट में चार चाँद लगने वाले हैं। तो चलिए इसके लिए हमने यहाँ पर ले लिया है एक पैन और उसको हमने चढ़ा दिया है फ्लेम पर। और अब इस पैन में हम डालेंगे चीनी। जी हाँ, मिठास ना हो तो kheer का मज़ा नहीं आएगा ना। तो हम यहाँ पर ले रहे हैं आधा कप चीनी। कोई भी मेजरिंग कप या कोई भी कटोरी आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ मेजरिंग कप से हाफ़ कप चीनी ली है। आप अगर मीठा कम या ज़्यादा चाहें तो कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले ली है चीनी, जिसको हमने पूरे पैन में अच्छे से फैला दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, यानी थ्री टू फोर टेबल स्पून पानी हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो चलिए हमने यहाँ पर पानी भी डाल दिया है इसमें और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा देर तक हमें इसे नहीं चलाना है, बस हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकने देंगे जब तक कि ये हल्की गोल्डन ब्राउन सी ना हो जाए। बहुत ज़्यादा बार चलाने की ज़रूरत नहीं है, ये धीरे धीरे खुद ही अपना कलर चेंज कर लेगी। तो देखिए इसमें कितने अच्छे से बॉयल्ड आ रहा है। बस ये ऐसे ही बॉयल होने दीजिए इसे और बीच बीच में हल्का फुल्का सा आप चला सकते हैं, बट ऐसे ही धीरे धीरे इसका कलर ऑटोमेटिक चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। और जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो बस हमें उतना ही चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये बीच से गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गई है, इसने अपना कलर चेंज करना स्टार्ट कर दिया है। और जब ये अपना कलर चेंज करना स्टार्ट करेगी ना तो हमें इसे हल्का हल्का सा चलाते जाना है, जिससे कि सारी चीनी का कलर चेंज हो जाए। ऐसा ना हो बीच से डार्क ब्राउन हो जाए और साइड वाली ठीक से पके भी नहीं। तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितने अच्छे से चेंज हो गया है, ये बिल्कुल अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है। इसको पकाने में हमें करीबन 10 मिनट लग गए, बट इसका कलर बहुत ही बेहतरीन आया है। अब इस लेवल पे हम गैस को ऑफ़ करेंगे, फ्लेम को, या फिर आप लो फ्लेम भी कर सकते हैं, बट जब हम इसमें हमें पानी डालना है और जब हम इसमें पानी डालेंगे तो बहुत ही केयरफुली डालिएगा, आप जल भी सकते हैं। तो फ्लेम को ऑफ़ करके डालना ज़्यादा बेटर है। तो बस हम इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाते जाएंगे। तो ये देखिए हम इसे लगातार मिलाते चले गए। ये थोड़ी सी जमने लगती है पानी डालते ही, बट बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको लगातार जब इसको चलाते जाएंगे तो ये अपने आप घुल जाएगी उसमें। और अब हमारी ये सॉस बनके बिल्कुल रेडी है। तो देखिए kheer भी हमारी बहुत अच्छे से पक रही है, बहुत अच्छे से इसमें बॉयल्ड आ रहा है और लगभग ये काफ़ी अच्छी गाढ़ी हो चुकी है। तो हम देखते हैं कि इसके चावल कितने अच्छे से मिक्स हुए हैं। आप जैसे जैसे इसमें ये कड़छी से या किसी चीज़ से आप इसको मिक्स करते हैं ना, तो उसी से आप चावल को थोड़ा सा मैश भी कर सकते हैं। खैर मैंने टुकड़ा चावल लिया है तो उसको इतना मैश करने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक बहुत जल्दी गल जाता है। तो आप देख सकते हैं कि kheer हमारी बहुत अच्छे से गाढ़ी हो गई है। तो अब बारी है जो हमने शुगर की caramel sauce बनाई है वो इसमें ऐड करने का और फिर मैजिक देखने का।
तो मैंने ये सारी जो हमारी caramel sauce थी वो हमने इसमें ऐड कर दी है और अब हम करेंगे इसको मिक्स। और आप देखिए मैजिक, देखिए ये सॉस डलते ही जो हमारी kheer थी उसका कलर कितना चेंज हो गया, कितना डिफरेंट हो गया है। एक गाढ़ा सा कलर जो कि एक बहुत ज़्यादा पकी हुई kheer का कलर होता है, जो हम सुबह से लेके शाम तक अगर हम दूध को काटते रहते हैं तो जो रेडनेस आती है ना दूध में, वो रेडनेस इस caramel sauce को यानी शुगर को जब हम पका के इसका कैरेमल बनाते हैं, वो जब हम इसमें ऐड करते हैं तो इसका कलर बिल्कुल वैसे ही हो जाता है जैसे बहुत ज़्यादा पकी हुई kheer का, और अमेजिंग टेस्ट हो जाता है। इसका टेस्ट बहुत डिफरेंट होता है जो हम नॉर्मल kheer घर में बनाते हैं, जो कि दूध पकने के बाद, चावल के पकने के बाद बस शुगर ऐड कर दी, ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए, उससे इस kheer का कलर भी बहुत डिफरेंट होता है और टेस्ट भी बहुत डिफरेंट होता है। इसलिए मस्ट ट्राई गाइस, ज़रूर बनाइएगा। तो अब मैंने यहाँ पर ले लिया है मिल्क मेड यानी कंडेंस मिल्क, और इस कंडेंस मिल्क को हमने कैरामलाइज़ कर लिया था। तो अगर आपको ये जानना है कि कंडेंस मिल्क को कैरामलाइज़ कैसे किया जाता है तो उसके लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि ये इस कंडेंस मिल्क को कैरामलाइज़ कैसे किया जाता है। तो ये हमने हाफ़ कप कंडेंस मिल्क लिया था कैरामलाइज्ड, वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है, क्योंकि शुगर मैंने दो लीटर के हिसाब से आधा कप शुगर ली थी जो कि काफ़ी कम थी। आप अपने हिसाब से इसको मैनेज कर सकते हैं। अगर आपको मीठा कम पसंद है तो आप कंडेंस मिल्क थोड़ा कम डाल सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको मैनेज कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए और पकने देंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। एक चीज़ और जो कि मैंने यहाँ पर अपनी kheer में ऐड नहीं की है वो है इलायची का पाउडर, क्योंकि मैं जिनके लिए kheer बना रही हूँ उनको इलायची फ्लेवर पसंद नहीं है। तो अगर आपके पास इलायची है तो उसे बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, इसमें इलायची पाउडर ज़रूर डालिएगा, उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस, बहुत ही अच्छी खुशबू होती है उसकी। तो चलिए अब हम मिक्स करते हैं हमारे लास्ट इंग्रेडिएंट यानी kheer की जान यानी ड्राई फ्रूट्स। तो हमने यहाँ पर पिस्ता, काजू, बादाम, किशमिश, कुछ हमने पम्पकिन के सीड्स लिए हैं और उसके साथ ही साथ हमने यहाँ पर ली है चिरौंजी। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स आप जो आपके पास अवेलेबल है आप वो डाल सकते हैं, जो नहीं है उसे स्किप कर सकते हैं। तो इन सब की हमने अच्छे से काट लिया है इसको और अब हम ऐड कर रहे हैं इन सभी ड्राई फ्रूट्स को kheer में। मैंने यहाँ किशमिश को ऐड नहीं किया है, किशमिश को हम तब ऐड करेंगे जब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। पकते हुए दूध में किशमिश डालने से kheer कभी-कभी फट भी सकती है। जब हमने फ्लेम को कर दिया है ऑफ़ और अब हमने इसमें किशमिश को ऐड कर दिया है।
तो अब हमारी kheer बनके बिल्कुल तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म खाना चाहें, ठंडा करके खाना चाहें, ये आपकी चॉइस है, बट मस्ट ट्राई। मैं आपसे बार बार बोलूँगी, इस kheer को ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाएं। ये बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही हटके बनती है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। जब तक ट्राई नहीं करेंगे कैसे पता लगेगा। तो गाइज़, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो मैं फिर से हाजिर होंगी आप लोगों के लिए लेकर एक नई रेसिपी। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.